देबीना गुर्मीत ने पारंपरिक तरीके से किया बेटी का अन्य प्राशन संस्कार बनार सी लहेंगे फ्लोरल जुलरी और पायल पहने बेहत खूपसूरत लगी ननी लियाना मामा के हाथ से लिटल प्रिंसेस ने किया पहला अन्य ग्रहन टीवी के राम और सीता यानि की आक्टर गुर्मीत चौधरी और देबीना बेनर जी इसी साल पेरेंट्स बने हैं देबीना ने तीन अपरेल को एक बेटी को जनम दिया वही कुछ दिनों पहले ही इस कपल ने अपनी बेटी का नाम लिया आना रखा ये कपल जब से पेरेंट्स बने हैं तब से खुशी से फूले नहीं समा रहे दोनों अपनी बेटी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं वही आए दिन दोनों ही अपने लिटल प्रिंसस के साथ तस्वीरे और वीडियो शेयर करते रहते हैं बीते दिनों यानि कि कल पंदा अगस्त के दिन कपल ने अपनी बेटी लियाना चौथरी के साथ पिछतरवा स्वतंत्रता दिवस मनाया था जिसकी तस्वीर उन्होंने सोचल मेडिया पर शेयर की इसके बाद कल ही उन्होंने बेटी का ने प्राशन संसकार भी किया जिसका वीडियो देवीना ने हाल ही में अपने इंस्ट्रगाम पर शेयर किया है बताते कि देवीना बैनर्जी और गुर्मीत चौधरी की बेटी लियाना चार महीने की हो चुकी है जिसकी जलक आप देवीना द्वारा शेयर की गई वीडियो में भी देख सकते है वीडियो और तस्वीरों में देवीना बैनर्जी गुर्मीत चौधरी और लियाना तीनों टेडिशनल आउटफिट में नज़र आ रहे हैं और बहुत खुश लग रहे हैं अने प्राशन संसकार से पहले लियाना को फूलों से सजाय गया है इसके बाद उसे चांदी की पायल पहनाई जाती है इसके बाद लियाना के पापा गुर्मीत उनके पैरों पर आलता लगाते हैं इसके बाद लियाना मामा की गोद में बैठी नज़र आ रही है और मामा उसे भाद खिलाते ही नज़रा रहे हैं इस वीडियो को शेयर करते हुए देवीना ने क्या अप्शन में लिखा आज लियाना की राई सेरमेनी थी जिसे बंगाली में मुखे भाद कहा जाता है इस सेरमेनी के लियाना को हमने प्रिंसेस जैसे कपड़े पहनाए थे उसने अपने मामा की गोद में बैट कर पहला अन ग्रहन किया बच्चे जैसे बड़े होते हैं ये संसकार निभाय जाता है इसके बाद उन्होंने लियाना के लिखा हम तुम्हारे साथ हमेशा हैं सिर्फ तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं बलकि तुम्हें हमारी परंपर और संस्कृति के बारे में बताने के लिए भी तुम्हें ठेरो आशरवाद मेरी प्रिंसेस इसके बाद उन्होंने अपने फांस और फॉलोवर्स से भी अपील की है कि वो लियाना को आशरवार दें इस वीडियो में लियाना की क्यूटनेस हर किसी का दिल चीत रही है लोग वीडियो पिर कमेंट कर लियाना पर अपना खूब सारा प्यार बरसा रहे हैं और वाख़ी अन्य प्राशन संसकार में बनार सी लहंगे फ्लोरो जूलरी और पायल के साथ बेहत खूबसूरत लग रही है लियाना वहीं जौरान देवीना गुरमीद भी बहुत खुश नजर आ रहे हैं और खुश हो भी क्यों ना अखिर उनके लिटर प्रिंसेस ने पहला अन ग्रहन जो किया है इसके साथ ही उनकी खुशी दोहरी भी है क्योंकि वो दूसरी बार फेर पेरेंट्स जो बनने वाले है जी हाँ बिल्कु सही सना अपने गुरमीद चौधरी और देवीना बैनर जी अपने दूसरे बच्चे के वेलकम करने की तयारी कर रहे हैं अपनी पहली बेटी लियाना के जनम के सिर्फ चार महीने बाद ही देवीना बैनर जी पेगनेंट हो गई है अपनी सेकंड प्रेगनेंसी के खबर पर खुद देवीना बैनर जी ने मुहर लगाई है वो भी सोशल मेडिया पर एक पोस्ट और एक तस्वीर शियर करके इस खबर के सामने आने के बाद से ही तमाम सेलिबरिटीज और फांस कपल को बढ़ाया दे रहे हैं वह कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बेटी लियाना के जनम के चार महीने बाद ही देवीना के दुबारा पेगनेंट होने पर हैरानी भी जता रहे हैं बताती कि बेटी लियाना के जनम के बाद देवीना ने अपने एक वीडियो में बताया था कि वो बीते पाथ साल से माँ बनने के लिए स्ट्रगल कर रही थी साल 2017 से वो बच्चे के लिए IVF श्रीट्मेंट करवा रहे थे और लाखों रुपे खर्च करने के बाद उनकी जन्दगी में बेटी लियाना की किलकार यांगुजी थी हाला कि अब दुबारा माता पिता बनने के लिए देमीना और गुर्मीत को जादे इंतजार नहीं करना पड़ा है कि अब दूबारा माता पिता है